डीके शिफ कुमार की ये तस्वीर जबरदस्त वाइरल हो रही है जिसमें करनाटे के टिपी सीएम बीजेपी नेता के पैर छूते और शॉल उड़ाते हुए नजर आ रहे हैं आपको बताते हैं कि बीजेपी नेता एस एम कृष्णा के घर फूलों का गुज़स्ता लेकर पहुचे डीके शिफ कुमार उनसे मुलाकात करने पहुचे जहां उन्होंने बीजेपी नेता के पैर छुए और शॉल उड़ाई अब आपको बताते हैं कि डीके शिफ कुमार अचानक बीजेपी नेता के घर क्यों पहुचे दरसल डेप्रिसीम डीके शिफ कुमार बीजेपी नेता से मुलाकात करने पहुचे क्योंकि वो उनकी रिश्चदार है अल 2021 में डीके शिफ कुमार की बेटी एश्वरिया के शादी बीजेपी नेता एसेम कृष्णा की नाती अमरत्य से हुई थी और अब बात करें तो एसेम कृष्णा की तो वो सक्रे राजनेती से सन्यास ले चुके हैं वे बीजेपी के बड़े नेताओं में गिने जाते हैं इसके पहले उन्होंने कॉंग्रिस में करीब 40 साल का वक्त बिताया 2017 में उन्होंने कॉंग्रिस छोड़कर बीजेपी को जॉइन किया था डिप्रिसीम बनने के बाद डिकेशिव कुमार अपनी बेटी के ससुराल पहुचे जहां उन्होंने बिजेपी नेता ऐसेम कृष्णा से मुलाकात की